Hi guys welcome back so boss Dunki का डे नंबर 16 था कल बॉक्स ऑफिस पर। ये नंबर कैसा रहा आप देख सकते हो। वर्ल्ड वाइड का ये जो पोस्टर ये अपडेट होकर के आया था, इसके बारे में बात होगी। कल की ऑक्यूपेंसीज के बारे में, कल क्या उछाल क्या जंप्स देखने को मिले उसके बारे में बात होगी, और आज का उसके वर्सेस क्या कलेक्शन आ सकता है, सब कुछ इस वीडियो में। वीडियो को अंत तक जरूर देख लेना, चैनल को कर लो यार सब्सक्राइब। बात करेंगे हम लोग सबसे पहले शाहरुख खान मेनिया के बारे में, जो कि एस आर के मेनिया, मुझे लगता है अगर उनकी जगह कोई और इस फिल्म को ना वो मुकाम नहीं दिला सकता, वो पब्लिसिटी वो प्रमोशन नहीं दिला सकता जो शाहरुख खान और उनके फैंस आज की डेट में भी कर रहे हैं। दाद देनी होगी मुझे, क्योंकि एक फिल्म जो है जिससे आप ये कह सकते हो कि जो एक क्लैश में रिलीज हुई है, और क्लैश में भी इतने जबरदस्त क्लैश में ये फिल्म रिलीज हुई है, जिसमें दोनों तरफ से हमने एक देखा है कि भाई अपने अपने फैंडम्स जो है वो अपनी अपनी फिल्मों को आगे प्रमोट कर रहे हैं। तो मैंने सलार के केस में, जैसे मैंने पहले भी बोला है कि सलार के केस में एक शुरू का जो इनिशियल पुश कलेक्शन का आया वो बहुत बड़ा था, वर्सेस हम डंकी की अगर हम बात करते हैं तो डंकी ने स्टार्ट जो है बहुत अच्छा लिया, लेकिन फिर एक नीचे की तरफ ट्रेंड जाने लगा और फिर अब जाके कह सकते हो धीरे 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 एक अपने स्टैगनेंट पेस पर चलती चली जा रही है। तो यहाँ पर मैं बोलूंगी कि फैंस जो हैं वो मैंने एस आर के फैंस से अच्छे फैंस नहीं देखे जिन्होंने इस टाइम पर भी उम्मीद नहीं छोड़ी है। ये बहुत बड़ी बात होती है, इस टाइम पर भी उम्मीद नहीं छोड़ी है, फिल्म को उतना ही प्रमोशन दे रहे हैं जितना डे वन पे दे रहे थे। तो इसी के साथ बात करेंगे डे नंबर सिक्सटीन डंकी का बॉक्स ऑफिस पर कैसा रहा। पहले बात करेंगे ऑक्यूपेंसीज की। तो जैसे कि मैंने आपको बताया है, नॉर्थ में जबरदस्त वेदर कंडीशन चल रही है, कह सकते हो डेडली वेदर कंडीशन चल रही है नॉर्थ में, लेकिन क्या उसके चलते हमने रात को कुछ चेंज देखा है? भाई मॉर्निंग शो 6.8 परसेंट की ऑक्यूपेंसी थी, आफ्टरनून 10 परसेंट, इवनिंग में 11 परसेंट की ऑक्यूपेंसी, और नाइट में इतने सबके बावजूद भी 13 परसेंट की ऑक्यूपेंसी, जंप लिया सीधा तीन परसेंट का, दो परसेंट का, और 13.09 परसेंट की ऑक्यूपेंसी आई। अब ये भी बहुत बड़ी बात है इस समय पर, इस वेदर कंडीशन में और इस मुकाम पर आकर जो अपने थर्ड वीक में एंटर कर रही थी डंकी, उस टाइम पर रात की जो ऑक्यूपेंसी है उनमें जंप आना इज अ बिग डील। ठीक है, इसके साथ अगर हम शो काउंट्स की बात करते हैं तो यार शो काउंट्स को लेकर के चिंता बढ़ जाती है, क्योंकि डंकी की शो काउंट्स जो है ये दिन, दिन पर दिन कम हो रहे हैं। अब आज का भी जो मैंने आपको जो एक प्रिडिक्शन बताया है ना, मुझे बस सिर्फ इसी चीज का है कि भाई शो काउंट्स जो है ये और कम नहीं होने चाहिए, क्योंकि वो और ज्यादा कम होंगे तो फिर तो आप सोचो फिर कलेक्शन काफी नीचे जा सकती है। लेकिन अगर हम बात करें मुंबई की, तो यहाँ पर 403 शोज थे, दिल्ली एनसीआर में 669 शोज। बात करें अगर पुणे की तो पुणे में 111, बैंगलोर 173, हैदराबाद 130 शोज, कोलकाता 183, अहमदाबाद 237, अहमदाबाद में अभी भी 237 शोज हैं, चेन्नई में 47, सूरत 115, जयपुर 108, चंडीगढ़ 86 शोज, भोपाल 50 शोज, लखनऊ में अभी भी 126 शोज हैं। इसी के साथ जो latest estimation of 16 days of Dunki third Friday का जो नंबर आ रहा है वो है 2.2 करोड़। जी हाँ, और इसी के साथ टोटल इंडिया नेट कलेक्शन हो चुकी है 208.67 करोड़। तो आज क्या हम 210 का आंकड़ा देखेंगे? यार मुझे उम्मीद पूरी है कि हम आज देखेंगे वो नंबर 210 करोड़ का, क्योंकि अब कहानी जो है वो काफी स्लो हो रही है, अब जो स्पीड है वो काफी स्लो हो रही है। और 2.2 करोड़ का तो मुझे एक्सपेक्टेशन नहीं था, मैंने आपको बोला था थ्री करोड़, बिलो थ्री करोड़ का। आज का मैंने मेरा जो प्रेडिक्शन ये सब देखने के बाद है वो मैं थ्री करोड़ तक ही रखना चाहूंगी, उससे ज्यादा नहीं। 3.5 भी मैंने बोला है वीडियो में, लेकिन ये देखने के बाद अब ऐसा लग रहा है कि भाई।
जंप आए, एक मेजर जंप आए। जो बुक माई शो अभी मैंने खोला है वहां पर तो हमको कोई बड़ा चेंज जो है वो नहीं नजर आ रहा। ऑरेंज ऑरेंज कलर जो हमारे को जो नजर आते थे लास्ट सैटरडे संडे तक, वो अभी तक नहीं है। लेकिन उम्मीद ये है कि स्पॉट बुकिंग्स, वॉक-इन्स जो है वो आकर के कहानी बदलेंगे। सिंगल स्क्रीन्स वाली जो ऑडियंस है वो आज भी जा रही है, फैमिली के साथ जा रही है, तो ये एक बड़ी बात है। लेकिन हाँ, जो वर्ल्ड वाइड का नंबर है वो बहुत अच्छे स्तर पर आ रहा है। ओवरसीज की कलेक्शन डंकी की बहुत बढ़िया चल रही है, बहुत बढ़िया स्पीड है वहां पर। तो मैं चाहती हूँ इंडिया में भी ऑडियंस जो है अब थोड़ा सा अपना परसेप्शन चेंज करके डंकी को एक चांस जरूर दे। तो क्या लगता है आपको ये कलेक्शन सुनने के बाद आपका क्या रिएक्शन है? Let me know in the comment section. बाकी if you like this video, give it a thumbs up, don't forget to share it and don't forget to subscribe to my channel. This is all StorifyingShit.